मेरा नाम आदर्श सिंह और आज इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं feminism के बारे में। मतलब कि जो feminism, जिसका हिंदी का मतलब होता है नारीवाद, इसका शब्द का एक्चुअल में मीनिंग क्या है। असल में पिछले दो तीन दिनों से क्या हुआ कि ये शब्द जो है हमारे सोशल मीडिया पे, हमारे यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, हर एक जगह इस तरह से फैला रहा है और लोग इसका मतलब भी नहीं जान रहे हैं, बस feminism को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। हाल में ही क्या हुआ, एक महिला ने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया जोमेटो से। जोमेटो जोमेटो एक ऐसी कंपनी है जो फूड डिलीवर करती है, ठीक है, खाने को, भोजन को घर घर तक पहुंचाती है। तो महिला ने ऑर्डर किया, लेकिन किस किसी वजह से क्या हुआ कि रोड पर ट्रैफिक होने की वजह से एक जो डिलीवरी बॉय था जिसका नाम था कामराज, वो टाइम पे डिलीवरी नहीं कर पाता। अब उसमें दो चीज़ें आ रही हैं। कामराज कह रहा है कि जो महिला थी उसने चप्पल निकाल के सबसे पहले मुझे पीटा, मैं उनको समझा रहा था कि मैम जो है आ, कुछ प्रॉब्लम हुई इस वजह से लेट हो गया, ठीक है, लेकिन वो हमारे खिलाफ जो है रिपोर्ट करने जा रही थी, जिससे क्या होता कि जोमेटो जो है, ठीक है, हमारी सैलरी भी काट सकती थी, और इसलिए मैंने उनको समझाने का प्रयास किया। बाद में उन्होंने चप्पल से मारा। और जो महिला है वो कह रही है कि जोमेटो बॉय ने सबसे पहले हमारे ऊपर, हमारे नाक पे मुक्का मारा और हमें चोट पहुंचाई। अभी पुलिस इस चीज़ की जांच कर रही है। लेकिन ये जो ट्रेंड है, ठीक है, ये जो टॉपिक है, इस तरह से फैल रहा है हमारे मीडिया में। लोग एक्चुअल में इसका मीनिंग जाने या ना जाने, लेकिन वो सीधा feminism को क्रिटिसाइज कर दे रहा है। उनको पता ही नहीं है कि नारीवाद का मतलब क्या होता। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे या feminism या नारीवाद शब्द क्या है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा ध्यान से देखते हैं, डीपली देखते हैं। Feminism का मतलब होता है हिंदी में नारीवाद, ठीक है। ये एक ऐसी सोच है, ऐसी विचारधारा है जिसमें महिलाओं को, ठीक है, जैसे पुरुष और महिला, हाँ, तो क्या माना जाता है समाज में कि जो पुरुष हैं उनके पास अधिक अपॉर्चुनिटीज़ है, हाँ, उनके पास अधिक अधिकार है, अधिक अपॉर्चुनिटीज़ है, वो किसी भी चीज़ में अधिक सक्षम है, समाज उनको ज़्यादा प्रायोरिटी देता है। क्यों? क्योंकि इंडिया जैसी कंट्री जो है पैट्रियार्कल सोसाइटी है। लेकिन वेस्टर्न कंट्री में क्या है, वहाँ पर सेक्स रेशियो जो लिंग अनुपात है वह भी पुरुषों का कम है महिलाओं की अपेक्षा। लेकिन यहाँ क्या है कि feminism जो कॉन्सेप्ट है उसका बस यही मतलब है कि एक महिला जो होती है, ठीक है, उसके पास इक्वल राइट होना चाहिए और इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए जैसे मैन के पास होता है, जैसे आदमियों के पास होता है, वैसे ही सेम जो है महिलाओं के पास भी अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए किसी चीज़ को पाने का। Feminism का बिल्कुल यहाँ मतलब नहीं है कि मैन के ऊपर फीमेल्स जाना, यहाँ बस इक्वलिटी की बात हो रही है। जैसे अमेरिका में क्या था, पहले स्लेव्स को वोट देने का अधिकार नहीं हुआ, ऐसे कई ऐसे कंट्रीज़ हुए जहाँ पर महिलाओं को वोट देने नहीं अधिकार हुआ। लेकिन हमारे इंडिया में सबसे पहले बिना किसी रंग को देखे, बिना किसी जेंडर को देखे, क्या हुआ कि कहा गया कि जो 18 से ऊपर रहेंगे वो वोट दे सकते हैं, लेकिन feminism जो वर्ड है वो इस विचारधारा से आया क्योंकि वहाँ पर इक्वल अधिकार नहीं था और कंट्रीज़ में, इंक्लूडिंग इंडिया में भी नहीं था। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो भले ही इक्वल राइट की बात करता है, ठीक है, अधिकार समान की बात करता है, लेकिन एक्चुअल में अधिकार समान नहीं है। अभी भी आप रूरल एरिया में जाइए, ग्रामीण एरिया में जाइए, तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा कि पैट्रियार्कल सोसाइटी, पैट्रियार्की नेचर लोगों के अंदर कूट कूट के भरी जाती है। तो वही चीज़ें हैं, feminism उस चीज़ को क्रिटिसाइज करता है। यहाँ बिल्कुल यह मतलब नहीं है तो जो फीमेल्स हैं वो मेंस के ऊपर जाने वाली कहीं। मान लीजिए कोई एक बस है, ठीक है, मान लीजिए कोई एक बस है, ओके, और अधिकतर क्या होती है, जो सरकारी बसें होती हैं उसमें क्या है, महिलाओं के लिए रिजर्व सीट रहती है, महिला आरक्षित सीट रहती है। तो उस महिला आरक्षित सीट पे सिर्फ महिलाएं ही बैठ सकती हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि कोई एक बस है, हम एग्जाम्पल देखते हैं, उदाहरण देखते हैं, एक बस है, उस पर महिलाएं बैठी हुई हैं, पांच सीट है महिलाओं के लिए, पांचों पे महिला बैठ गई है और पूरा बस जो है फिल हुआ है, पूरी तरीके से भरा हुआ है उस पर, और महिलाएं और पुरुष बैठे हैं। वहीं पर एक महिला आ गई, ठीक है, अब वो एक पुरुष को उठाने लगी कि नहीं भैया मैं महिला हूँ, मुझे बैठने दो। तो feminism इसकी बात नहीं करता, बिल्कुल नहीं। Feminism कहता है कि यहाँ पर इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं रहनी चाहिए। ये नहीं कि आप मैन को जो है वो परेशान करके फिर अपना खुद उस गद्दी पर बैठ जाइए, नहीं, बिल्कुल नहीं। Feminism जो है वो कहता है यहाँ इक्वलिटी की बात करता है, समानता की बात कर रहा है। कहाँ पर? अधिकार में, कि जो आपके पास अधिकार है वही हमारे पास भी अधिकार रहना चाहिए, और जो आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक है, वही सेम अपॉर्चुनिटीज़ हमारे पास भी रहना चाहिए, वही सेम अवसर रहना चाहिए। ये नहीं कि आप मेल हैं तो आपके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी रहे, जो अभी भी रूरल एरिया में हो रहा है। ईस्टर्न कंट्री हैं, ठीक है, जो पूर्वी देश हैं, जैसा कि इंडिया हो गया, चाइना हो गया, या नेपाल हो गया, म्यांमार हो गया, यहाँ पर क्या है, पैट्रियार्कल सोसाइटी है, ठीक है, पितृसत्तात्मक फैमिली है यहाँ पर। यहाँ पर जो पिता है या फिर जो पुरुष हैं उनको ज़्यादा वैल्यू दी जा रही है। तो यहाँ पर क्या कहता है feminism कि नहीं भाई, सिर्फ यहाँ पुरुष को नहीं, यहाँ महिलाओं को भी समान अवसर दिया जाए और समान अधिकार दिया जाए हर एक चीज़ में। तो हमारे संविधान ने तो इसके लिए बहुत कानून लिया है, लेकिन संविधान के कानून लाने से क्या ये चीज़ नॉर्मल हो सकती है कि पैट्रियार्कल जो नेचर है, जो पुरुष प्रधानता है भारत की, वो ख़त्म हो जाए? नहीं, ऐसा नहीं है। इसके लिए क्या करना होगा कि जो पुरुष हैं उनको भी महिलाओं के साथ हाथ में हाथ डालकर और चलना होगा, ठीक है, चलना होगा, साथ देना होगा उनका, तभी ये जो प्रॉब्लम है ये दूर हो सकती है।
ये माइंडसेट है, ये जो माइंडसेट है तभी दूर हो सकती है। यहाँ इक्वलिटी, कौन सी इक्वलिटी की बात, जो समानता है, अपॉर्चुनिटी तो हो गई हर एक चीज़ में अपॉर्चुनिटी, जो जो अवसर आपको मिल रहा है वही अवसर हमें भी मिलना चाहिए, जो पुरुष को मिल रहा है अवसर वही महिलाओं को भी मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ समानता जो है वो समानता किस चीज़ की, पहला तो हो गया सोशल, सामाजिक। समाज जान ही रहे हो कितना खतरनाक चीज़ है, तो समाज पे महिलाओं को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले तब ठीक है, इक्वल अधिकार मिले, और वही अवसर इकोनॉमिक भी मिले। महिलाएं घर में खाना बना रही हैं, अभी तो जल्दी डिबेट उठ गया कि उनको उसके लिए भी पैसा मिलना चाहिए, ठीक है, कि तनख्वाह पानी चाहिए, महिलाओं को मिलनी चाहिए तनख्वाह, वो घर पे खाना बना रही हैं। और इसके साथ ही साथ पॉलिटिकल इक्वलिटी की बात हो रही है कि समाज ने जो है इक्वलिटी नहीं दी, समाज ने समानता नहीं दिया, इकोनॉमिक समानता जो है वो हम उनको पाना है, समाज से भी पाना है, इन दोनों से पाना है, और पॉलिटिकल संविधान भी दे या समानता, तब जाके समानता जो है feminism का कॉन्सेप्ट पूरा होगा। लेकिन यहाँ क्या है, हमारा पॉलिटिकल सिस्टम तो दे रहा है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो दे रहा है, हमारा संविधान तो दे रहा है, लेकिन हमारा हमारी जो सोसाइटी है, हमारी जो इकोनॉमिक इंडस्ट्री है, वहाँ पर कहीं ना कहीं कमी रह जा रही है, ठीक है। तो इसी की बात करता feminism. यहाँ बिल्कुल मतलब नहीं है कि मैन से ऊपर जाएंगे फीमेल फीमेल्स, यहाँ इक्वलिटी की बात हो रही है। और रेडिकल feminism एक कॉन्सेप्ट है। रेडिकल feminism कहता है कि सिर्फ आपको कानून बना देने से कुछ नहीं होगा, यहाँ पर इंटरफेयर करना होगा, घर में इंटरफेयर करना होगा कानून लेकर कि महिलाओं के साथ अंदर क्या हो रहा है। आज जो है महिलाएं अपनी शादी का निर्णय खुद नहीं ले सकती, इस तरह पैट्रियार्कल सोसाइटी। तो रेडिकल जो feminism है इस चीज़ का विरोध करता है, कहता नहीं यहाँ पर इक्वल अपॉर्चुनिटी इसमें भी रहनी चाहिए, हर एक चीज़ में रहना चाहिए। बॉडी पार्ट की अगर बात करें, सेक्सुअल अब्यूज अब्यूज जो हो गया, महिलाओं को जो है खुद के बॉडी पार्ट पर हक नहीं है उनका, वहाँ भी दूसरों का हक हो रहा है। तो इन सब चीज़ों का विरोध करता है रेडिकल feminism. एजुकेशन की बात हो गई, अभी कई ऐसे जगह हैं, अपने भारत में ही देख लीजिए, बगल के पड़ोसी देश पाकिस्तान में देख लीजिए, नेपाल में देख लीजिए, श्रीलंका में देख लीजिए, महिलाओं को पढ़ने का अधिकार नहीं दिया जा रहा। कागज़ में तो है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में तो है, ठीक है, हमारा जो समाज है, हमारा जो इकोनॉमिक इंडस्ट्री है, ठीक है, जहाँ से उनको पैसा मिलना है, जब तक ये सब हाथ में हाथ डाल के महिलाओं के साथ नहीं खड़े होंगे तब तक ये कॉन्सेप्ट जो है बस कॉन्सेप्ट है, और इसका क्रिटिसिज्म जो है वो बहुत ही गलत है। अगर जब तक हम मीनिंग नहीं जान रहे हैं इसका तब तक गलत है। अभी या तो पुलिस इस बात की पुष्टि नहीं की है ना कि कामराज गलत है या महिला गलत है, तो इस चीज़ का इतना विरोध भी नहीं ठीक है। हाँ, हो सकता है कि उन्होंने सोशल मीडिया का उस औरत ने गलत, उस लड़की ने गलत इस्तेमाल किया हो, लेकिन यहाँ बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि यहाँ पर feminism का उल्लंघन हो रहा है, ठीक है, कि feminism को यहाँ गलत ठहराया जाए। यहाँ feminism का मतलब दूसरा है, ठीक है। Feminism यह नहीं कहता कि आप किसी को परेशान करो। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। जय हिंद, जय भारत।